नमस्कार, भविष्यवाणी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज भाद्रपद कृष्ण पक्ष की उदया तिथि दशमी और गुरुवार का दिन है। दशमी तिथि आज सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट पर ही समाप्त हो चुकी है। आज सुबह दस बजकर दस मिनट तक सिद्धि योग रहेगा। साथ ही आज दोपहर दो बजकर सत्तावन मिनट तक आर्द्रा नक्षत्र रहेगा। इसके अलावा आज सुबह दस बजकर तैंतीस मिनट पर बुध देव हस्त नक्षत्र में प्रवेश करेंगे और तेरह सितंबर की दोपहर तीन बजकर छप्पन मिनट तक हस्त नक्षत्र में ही गोचर करते रहेंगे। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर उठाया गया कदम, सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि यही जैद योग की। तो बता दूँ कि आज यह योग दोपहर दो बजकर सत्तावन मिनट से कल सुबह पाँच बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूँ कि आज ये योग दोपहर तीन बजे से कल सूर्योदय तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त शुरू हो चुका है। ये मुहूर्त सुबह छः बजकर बाईस मिनट पर शुरू हुआ था और दोपहर पहले ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दोपहर दो बजकर तीन मिनट से शाम सात बजकर आठ मिनट तक भी रहेगा। कोई नया Business शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त पाँच सितंबर की सुबह छः बजकर सत्तावन मिनट से आठ बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त चार सितंबर की सुबह सात बजकर एक मिनट से दोपहर एक बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त चार सितंबर की सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट से दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त दोपहर दो बजकर सत्तावन मिनट से शाम सात बजकर सत्रह मिनट तक और एक बार फिर रात आठ बजकर बयालीस मिनट से देर रात दो बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त आठ सितंबर की सुबह छः बजकर तीन मिनट से सुबह नौ बजकर दो मिनट तक और एक बार फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट से शाम पाँच बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त दोपहर दो बजकर सत्तावन मिनट से शाम सात बजकर सत्रह मिनट तक और एक बार फिर रात आठ बजकर बयालीस मिनट से देर रात दो बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा।
और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है, इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं है। अब यह अशुभ समय 4 सितंबर को दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट पर रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, मिथुन, तुला और धनु राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहु काल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहु काल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा हो तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहु काल होगा दोपहर एक बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर इकतीस मिनट तक। मुंबई दोपहर दो बजकर बारह मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर पैंतालीस मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर तैंतीस मिनट तक। लखनऊ दोपहर एक बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर सोलह मिनट तक। भोपाल दोपहर एक बजकर चौवन मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर अट्ठाईस मिनट तक। कोलकाता दोपहर एक बजकर दस मिनट से दोपहर दो बजकर चवालीस मिनट तक। अहमदाबाद दोपहर दो बजकर तेरह मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर एक बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर चौदह मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो दिशा है पश्चिम और उत्तर पश्चिम।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।